Hello Friends, RCA Computer Education Smart Class में आप सभी का स्वागत है दोस्तों, आज किस क्लास में? आज किस वीडियो में? मैं आपको बताने वाला हूँ H Look Up Formula के बारे में हाँ दोस्तो, H Look Up Function के बारे में इसने की पहले की वीडियो में आपको बताया था, B Look Up Function के बारे में मतलब B Look Up Formula के बारे में तो B Look Up का अगर आप जो है वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेस स्रेटिफिशन में लिंक मिल जाएगा या फिर हमारे चैनल को विजिट करके आप B Look Up देख सकते हैं दोस्तो, Image, Excel, Advanced, Excel के अंदर B Look Up, H Look Up, X Look Up ये सब जानना बहुत ही जरूरी है अगर ये सीख लेते हैं तो Advanced Excel आप अच्छी तरीका से जान लेते हैं ये सब फॉर्मूला बहुत ही जबदस्त फॉर्मूला होता है दोस्तो, मैंने B Look Up के अंदर आपको बताये थे, क्या बताये थे कि वर्टीकल कॉलम, मतलब कि क्या करता है कि आपको B Look Up क्या करता है इस वर्टीकल कॉलम को पहले आपको रिफरेंज देता है मतलब यहां से लेकर देखता है कि यह आपको रिफरेंज देता है और यहां से सब का अलग अलग जो है कॉलम उठाता है जैसे कि इस तरीका से आपका column उठाता है और लाके आपको result देता है और h look up क्या करता है कि आपको यह horizontal आपको function करता है मतलब कि जैसे कि we look up क्या करता है आपको इस तरीका से आपको यहां से vertical उठाता है और horizontal मतलब h look up क्या करता है horizontal मतलब कि इस तरीका से आपको डेटा को यहां से फेज करेगा अगर माल लीजिए कि मेरे क्या करना है कि माल लीजिए कि छोटू का मुझे जो है सिर्फ जो है computer subject में number देखना है समझ गयें अगर माल लीजिए कि मैं आपको बोल देता हूँ कि छोटू का फिर्फ मुझे जो है आप computer subject में उनका केतना number आया ओ निकाल के मुझे सिर्फ देखाओ तो यह किसके formula की मदस्स होगा यह आपको h look up formula की मदस्स होगा दोस्तो तो आज किस class में आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ h look up formula के बारे में दोस्तो आपको पेसंस रखकर आपको वीडियो सही तरीका से बिना skip की आपको इस वीडियो को लाजमी जरूर देखना है ताकि आप जो है h look up में master बन सकते हैं चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपसे एक के रिक्वेस्ट है अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अगर आप बेल आइकन को नहीं प्रेश की तो प्रिस आप बेल आइकन और पर प्रेश कर दिए ताकि आपको information notification मिलता रहे और वीडियो को like करते जाएगा दोस्तों मारे वीडियो को share करते जाएगा सबसे पहले हम जानते हैं ही एक लुक फॉर्मूला कैसे यूज़ करते हैं यहाँ पर माल लीजे मैने इस यहाँ पर निकाल के दिखाता हूं ओके यहाँ पर मुझे निकालना है माल लीजे मुझे computer का निकालना है ओके तो मैंने यहां पर लिग देता हूं computer ओके अब मुझे निकालना सिर्फ computer का तो मैंने यहां पर लिग दिया computer है ना ओके तो यहां पर एक formula लगाएंगे हमारा लूप पहिलू का है ये यहां पर देखी look up है लूग आप भैलो लुक भैलो क्या हमारा कंप्यूटर क्योंकि मैंने कंप्यूटर सजेक्ट किक के हैं ने टैंपर मैंने क trafficking करूंगा कंप्यूटर करंगा भून कि विक करूब्हा क् Łीजिए तो मैंने यहाँ पर कोमा लगा दिया ओकी उसके बद एक option आ रहा table array, तो table array क्या करता है, पूरे table को हम लोग select करते हैं, भी look up की जैसा, तो इस तरीका से आपको पूरे table को friends, यहाँ पर हमारे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर इस तरीका से table array को पूरे को select कर लेना है, उसके बाद कॉमा लगा लेना है, कॉमा लगाने के बाद, row index number, और भी look up में क्या था, column मांग रहा था, column, column index number, यहाँ पर क्या कर रही है, row index number, अब मान लिजिए कि row index number क्या, तो row index मुझे इस पर मान लिजिए कि row number seven का दिखाना है, तो मैं यहाँ पर tab करूँगा seven, यहाँ पर मैं आफिखानाug можемίνगा seven, मुझे eight का दिखाना तो मैं row number eight, एक बात आपको ध्यान में रखना अगर मैं यहां पर मुझे जो है 6 का देखाना है रोल नंबर माल लेजिए मुझे 6 का छोटू का देखाना है तो ओ किसका देखाएगा ओ कमल का देखाएगा क्योंकि यहां से गिन रहा है तो यहां पर देखी कंप्यूटर में 85 दिया है समझ गया है कैसे अगर माल लीजिए कि मुझे जो है इसका जो है आपको देखना है मान लिजिए कि मुझे जो हिंदी का तो मैंने यहां पर लिखूंगा हिंदी किसका हिंदी में मुझे देखना है मतलब रोल नंबर 4 का तो रोल नंबर 4 में जो है यहां पर देखे रोल नंबर 4 जो है आपको हिंदी में 96 नंबर है यहां पर देखे हिंदी मे 96 दिखा दिया दोस्तों, ओके, समझ गए, ओके, इसी तरह अगर मुझे जो है, यहाँ पर जो है, मान लिजिए कि मुझे जो है, यहाँ पर देखना है, आपको, रोल नमबर 4 का मैज, तो मैंने यहाँ पर टैप करूँगा, मैज, और मैंने इंटर्प्रेस करूँगा, तो 28 द बताता हूं, यहाँ पर मैं ले लेता हूं, आपको इंग्लीस, ओके, अब मैं फर्मॉए लगाऊंगा, इक्वल टू एच लूक अप, एच लूक अप, टैप प्रेश करूँगा, लूक अप है लू क्या हमारा, इंग्लिस, इंग्लिस को प्रेश करूँगा, क्लिक करूँगा, कॉमा, टेबल एरे, टेबल एरे क्या हमारा, टेबल एरे ये सारा को हम सिलेक्ट करेंगे, ओके, कॉमा अन्वा प्रेस किया और उसके बाद जीरो प्रेस किया शिफ्क लोज कर दना है इंटर मार दिना तो इंग्लीस में 56 देखा रहा है दोस्तों यहां पर देखें ओके इंग्लीज में 56 देखा रहा है मतलब कि एक दो तीन चार फाइल रोल नंबर 5 यह है लेवा 56 देखा रहा है समझ गए ओके अब मुझे जो है रोल नंबर मान लिजी कि 7 का देखना तो 6 में छोटू है लेकिन यह से छोटू का मुझे देखना तो यहाँ पर मैं रोल नंबर 7 टैप करूँगा तो मैंने इस पर किलिक किया रोल 52 निकाल कर यहां देखा दिया तो यह कहने का मतलब यह है कि एक मुझे सिर्फ देखना है तो आप आप अपने नजर में एक अच्छा बन सकते हैं दोस्तो तो आज कि इस वीडियो में जो है एक लुका फॉर्मूला के बारे भी मैंने बताया कि ही एक लुका फॉर्मूला का यूज कैसे करते हैं दोस्तो आइज होप के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किये हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा थैंक्यू नेक्ट वीडियो मिलते हैं